हलो दोस्तों कैसे आप सब आप देख रहे हैं यूटूब का ग्यानालाय चैनल मैं हूँ विजय चोधरी और आज का टॉपिक है सासकिये पत्र इद्ध सरकारी पत्र भी कहते हैं इंगलिस में ऑफिसियल लेटर सरकारी पत्र क्या है इसकी परिवासा क्या है बिसेस्ता क्या है और सरकारी पत्र कैसे लिखे जाते हैं यही इस वीडियो में बताया गया है यह जो टॉपिक सरकारी पत्र का यह संग और राज यह लोग सेवा आयोगद्वरा आयोजित होने वाली मुक परीच्छा में अनिवार हिंदी के तहात पत्र लेखन आता है उसी के तहात सरकारी पत्र को हम इस वीडियो में डिसकस कर रहे हैं बाकी और भी तरह के पत्र लेखन आते हैं जिनको हम जैसे अर्दसरकारी पत्र, सरकुलर, बिग्यप्ती, अनुसिमारक ये जो बाकी के पत्र लेखन हैं उसे हम अलग्स वीडियो में धीरे-धीरे अप्लोड करेंगे आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे किजिए अगर आपके पास कोई जान का कोई क्वेरी हो तो आप हमारे फेस्बुक पेज www.facebook.com सलाइस ग्यानाले पे हमें संपर्क कर सकते हैं नीचे आप अपना क्वेरी अपना सुझाओ नीचे कमेंट में भी दे सकते हैं इसी मी बीजय चौधरी अगर आप मेरे बारे में और कुछ जाना चाहते हैं तो facebook पेज www.facebook.com सलाइस बीजय चौधरी.officell से संपर्क कर सकते हैं तो सबसे पहले क्या है सरकारी पत्र ये जान लेते हैं इसकी परिभासा क्या है सरकार के कामकाज से संबंदित पत्र सरकारी पत्र कहलाता है इसका परियोग सरकारी विभागों या कारियालें द्वारा किया जाता है सरकारी पत्र नाम से ही केलिए रहा है कि सरकार के कामका से संबंदित जो पत्र होगा वो सरकारी पत्र कहलाता है सरकार के जो कारियाले हैं विभाग हैं उनके बीच में सूचनाओं का आदान परदान होता है उसके लिए उवे जो पत्राचार जिस पत्र का प्रयोग करते हैं अपने पत्राचार में उसे सरकारी पत्र कहा जाता है सरकारी पत्र का एक निश्चित प्रारूप होता है उसकी कुछ विसेस्ताएं होती हैं उनकी जो परमुख विसेश्था हैं हम उसे यहाँ पर डिसकस कर रहे हैं कि या पूरी तरह से आपचारिक होता है इसमें बैक्तिकत परीचे नहीं होता है जब सरकारी पत्र लिखा जाता है तो उसमें किसी अधिकारी का नाम पहचान या पता कुछ नहीं लिखा जाता है अग इसनी जरूरत की बातें हैं वही लिखा जाएगा एक संतुलित और संच्छिप्त रूप से आप अपनी बातों को सरकारी पत्र में कहेंगे भासा जो सब्दावली है आप जब आप सरकारी पत्र लिख रहे होते हैं तो उसमें राज भासा की सब्दावली का प्रयोग किया जाता ऐसा नहीं कि आप देशी गरामेड़ी या कुछ ऐसा मतलब कोई ऐसी बोल्चाल की भासा प्रयोग नहीं करें कि जो भासा होगी वो राज भासा सब्दावली की होगी पंचुई विसेस्ता जो है वो है कि भासा आपकी सहिएत और सिष्ट होनी चाहिए आप एक अधिकारी है दूसरे अधिकारी को पत्राचार कर रहे हैं तो निश्ची सी बात है जायर सी बात है कि भासा जो है वो सहिएत होनी चाहिए आपके पत्र में सिष्टता जहलकनी चाहि विसेष्टा है सरकारी पत्र का कि ये अन्य पुरुष सहली में लिखे जाते हैं कहने का मतलब ये है कि जब आप सरकारी पत्र लिख रहे होते हैं तो उसमें माय हम जैसे सब्दों का प्रयोग नहीं किया जाता है सतुवी विसेष्टा ये है कि एक पैरा में एक बात लिखी ज जाती तो आप दूसरे पहरा से अपनी दूसरी बात कहेंगे तो ये सरकारी पत्र के परमुक बिसेस्ताएं हो गई और सरकारी पत्र क्या होता है इसके बारे में बात हो गई ये एक प्रारूप है जब परसन आते हैं मेंस में जो परसन आता है उसमें आता है कि एक प्रारूप लिखिए सरकारी पत्र क्या है और एक प्रारूप लिखिए या फिर आता है परसन की सरकारी पत्र क्या है एक उधारन देके इस पस्ट कीजिए तो ये अगर प्रारूप लि जो धाचा होता है सरकारी पत्र का वो ऐसे होता है दाई तरफ सबसे उपर में लिखा जाता है पत्र संख्या, नीचे विभाग, फिर इस्थान और दिनांक तो ये सारी बातें दाई तरफ पत्र के दाई तरफ लिखी जाती है ये और सबसे पहले लिखा जाता है प्रेशक, प्रेशक के तुरंत बात कामा लगता है और कौन है भेजने वाला, उसका मंत्राला क्या है वो लिखा जाता है नीचे सेवा में यानि आप किसे पत्र भेज रहे हैं तुरंत कामा लगेगा और उसका जो है पद क्या है और कौन सा कार्याल है या मंत्राल है वो लिखेंगे फिर आप बिसे लिखेंगे कि किस बिसे पे आप पत्र है लिख रहे हैं यह वो लिखा जाएगा और नीचे लिखेंगे महोदै कामा अपनी बात लिखेंगे एक बात खतम हो गई आप दूसरी लाइन से दो पैरा लिखे, दो नमबर डालके दूसरी बात लिखेंगे जब पहली पैराग्राप यहां से सुरू हो रहा है तो यहां पर एक नहीं लिखा जाता है दो से शुरुवात फुरेती नम्मरिंग दो से होगी आगे और बात लिखनी होगी तो आप तीन लिखेंगे चार लिखेंगे और दाई तरफ सबसे नीचे लिखा जाता है भावदिये हस्ताचर किया जाता है और नाम लिखा जाता है और कौन सा मंतराल है ये लिखा जाता है तो प्रारूप लिखने को आएगा तो आप इसे लिखेंगे ये जो प्रारूप है हम इसे जो है अपने नीचे जो है डिस्क्रिप्सन बॉक्स में इसे दे रहे हैं आप वहाँ पे जोता है पढ़ लिजे होगी जो हिंडी के लेक्चरर होते हैं जो येकर ओड़ होते हुँए उनका हिंदी प्रेम भाई अद्बथ होता है जरासी भी यह गलती बरदास्त नहीं करेंगे आप यहाँ परस्ज जोता है आप जो ता Sapah लगाना बहूल गए, यहाँ नंबरीं करना बहूल गए दाइग बाए लिख दिए तो यह आरी चीज़े वह माफ नहीं करेंगे आपका तुरंट नंबर काट लेंगे तो तो जाहिर सी बात है कि आप गलती मत करिए तो ये प्रारूप है सरकारी पत्र का इसी प्रारूप पर सरकारी पत्र लिखा जाता है देख लीजिए कहां कहां पर कैसे लिखा जाता है अब एक उदारान से इसे इस पष्ट करते हैं ठीक है उसी प्रारूप पे हमने एक नया जो येक उदारन दिया कि सबसे उपर जो है पत्र संक्या लिखी हुई है पत्र संक्या ग्रह मंत्राले 4 आदोजार 17 नीचे ग्रह मंत्राले कामा उत्तरप्रदेस सरकार लखनव दिनांक इतनी बाती दाएं तरफ लिखी गई है फिर ह आपका ध्यान एलाहा बाद उचे नयाले के सामने इस्तित भूमी की और आक्रिष्ट कराने का निदेश हुआ है या भूम बिगत अनेक बरसों से खाली पड़ी है रच्चा मंत्राले द्वारा इसका प्रयोग नहीं किया जा रहा है अब एक बात अपनी पूरी खतम हो गई दूसरी पहरा ग्राप लिखते वक्त दूसरा नमबर डालेंगे हाँ और सुरुवात करेंगे कि उत्तर परदेश सरकार इस भूमी का इस्ताना अंतरण चाहती है यहाँ पर परदेश सरकार की ओर से पुलिस पर सिच्छन केंदर बनाने की योजना है रच्चा मंत्राले की स यहाँ पर खतम कर सकते हैं लेकिन अगर यही पत्र और लोगों को भी वेजना है तो आप प्रिश्टांकन उपर यूग्त मतलब जो प्रिश्टांकन हमने सबसे उपर लिखा था कि पत्र संख्या इतना वही यहाँ पर लिखा जाएगा या फिर आप सीथे लिख सकते हैं कि प्रिश्टांकन उपर यूग्त मतलब जब आप उधारन दे रहे होते हैं तो काखा गा या आबासा ऐसे लिखा जाएगा तो ये एक उधारन हो गया प्रारूप भी हमने सपष्ट कर दिया तो सारी बातें सरकारी पत्र में किलियर हो गई हैं आप डिस्क्रिप्सन बाक्स में नीचे इसकी जोता है लिख सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्सन बाक्स में हम लोग इसे लिख दे रहे हैं तो आपको वीडियो कैसा लगा ये हमें जरूर बताएं वीडियो को लाइक सेर औ ना भूलिये थैंक यो सो मुछ फार वाचिंग आर वीडियोग।